शरीहूम रेमिडीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि शनी जैनती वाले दिन आप लोग क्या-क्या उपाई कर सकते हैं जिससे आप लोगों की दिक्कते दूर हो जाएंगी। शनी जैनती की शाम को आप लोग पीपल के पेड़ के नीचे तिल या सरसो के तेल का दीपक प्रजलित करें। उर्जा होगी तो वह अवश्य ही दूर चली जाएगी। शनी जैनती को सरसो का तेल हाथ पर और पेरों के नाखुनों पर अवश्य ही लगाएं। ऐसा करने से आप लोगों को रक्त सम्मद्दित बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। शमशान घात में लकडी का दान अवश्य ही करें शनी जैनती वाले दिन। शनी जैनती के दिन बंदरों को काले चने गोड केला अवश्य ही खिलाएं। ऐसा करने से शनी देफ की किरपा आप लोगों के उपर बनी रहेगी। शनी जैनती को आग के पौधे पर साथ लोही की कीले चड़ाएं। काले घोडे की नाल या नाव की कील से बनी लोही की अंगूठी मध्यमा उंगली में शनी जैनती को सूरियस्त के समय आप लोग धारन करें। ऐसा करने से आप लोगों के उपपर शनी देफ का अगर बुरा प्रकोफ होगा तो वह धीरे धीरे समाप्त होने लगेगा। शनी जैनती को काले उड़त पिश्वा कर उससे आटे की गोलिया बनाकर मचलियों को खिलाने से आप लोगों की अगर नौकरी नहीं लग रही है तो जल्दी ही आप लोगों की नौकरी लग जाएगी। बहते प आएगी। शनी जैनती को दस बदाम लेकर हनुमान जी के मंदर में जाएं। पांच बदाम वहीं रख दे और पांच बदाम घर लाकल किसी लाल वस्तर में बांध कर धन स्थान पर रख दें। ऐसा करने से आप लोगों को धन सम्मंदित दिकत नहीं आएगी। पुराना ज अगर विलंब हो रहा हो तो 250 ग्राम काली राई नई कपड़े में बांध कर पीपल के पेड़ की जड़ में रख कर आ जाएं। आप लोगों की शीक्री विवहा की जो भी कोशिशे होईंगी वह अवश्य ही संपन होईंगी। शनी जैनती को काले रंग की चिडिया खरीद क उसे दोनों हातों से आस्मान में उड़ा दे। आपकी सारी दुख तकलीफे भी दूर हो जाएंगी। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और जादा जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल श्री हूम रेमिडी सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।